हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सभी? MAMTA KITCHENRECIPES में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए बनाने जा रही हूँ अमरूद की सब्जी की Recipe। अमरूद की बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये छः से सात अमरूद लिए हैं। ये थोड़े छोटे साइज़ के अमरूद हैं जो एकदम कच्चे और एकदम फ्रेश हैं, एकदम टाइट हैं। इन्हें मैंने एकदम अच्छे से वॉश कर लिया है। इन सभी अमरूद को हमने इस तरह से कट कर लिया है और आप देख सकते हैं इनके जो बीज हैं, बीज का जो दल होता है उसे मैंने निकाल दिया है। गैस पर मैंने एक छोटा पैन लिया है, इसमें हम एक बड़ा चम्मच कच्ची घनी सरसों का तेल ऐड करेंगे और इसे हम गर्म होने देंगे। तेल अच्छे से गर्म हो गया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटी चम्मच जीरा। साथ ही हम इसमें आधा छोटी चम्मच बनारसी राई ऐड कर लेंगे। जो बारीक वाली राई आती है वही राई हम इसमें ऐड करनी है। और साथ ही हम इसमें चुटकी भर हींग ऐड कर लेंगे। इसमें हींग का बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अगर आप हींग नहीं खाते हैं तो आप इसे अवॉइड कर सकते हैं। और इन सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जीरा और राई एकदम अच्छे से चटक गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर। साथ ही हम इसमें एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर ऐड कर लेंगे। एक चम्मच ही हम इसमें धनिया पाउडर ऐड करेंगे। आधा छोटी चम्मच हम इसमें देगी मिर्च ऐड करेंगे। देगी मिर्च बिल्कुल भी तीखी नहीं होती है, ये सिर्फ कलर के लिए डाली जाती है। इससे सब्जी में बहुत अच्छा कलर आता है। गैस की फ्लेम को मैंने ऑफ कर रखा है ताकि मसाले जो हैं वो हमारे जले ना। सभी मसालों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे आपस में। सभी मसालों को इसी तरह से अच्छे से मिक्स करते हुए हमने लगभग एक मिनट तक पका लिया है। और अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे, जिससे क्या होगा कि मसाले जो हैं वो जलेंगे नहीं। अब हम गैस की फ्लेम को ऑन कर देंगे और इसे हम कुछ देर तक पका लेंगे। सभी मसालों को अच्छे से पका लेंगे जब तक कि मसाले तेल ना छोड़ दें और एकदम अच्छे से पक ना जाएं। साथ ही हम इसमें आधा छोटी चम्मच गरम मसाला भी ऐड करेंगे। आप चाहें तो इसमें किचन किंग मसाला भी ऐड कर सकते हैं, उसका भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है। मसालों को हमने बिल्कुल लो फ्लेम पर लगभग दो मिनट तक पका लिया है और अब हम इसमें ऐड करेंगे हमारे क्यूब्स में कट किए हुए अमरूद। दोस्तों, मैंने यहाँ पर अमरूद को छोटे-छोटे क्यूब्स में कट किया हुआ है। आप चाहें तो इसे किसी भी साइज़ और शेप में कट कर सकते हैं, बस ये आसानी से पक जाने चाहिए। और अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे। मैं इसमें आधा चम्मच सादा नमक ऐड कर रही हूँ और आधा चम्मच काला नमक ऐड कर रही हूँ। काले नमक से सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इन सभी मसालों को हम आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अमरूद पर सभी मसाले एकदम अच्छे से कोट हो गए हैं और अब हम इसे ढक करके कुछ देर तक पका लेंगे। इस लिड के ऊपर हम इस तरह से थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे और जब ये पानी अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इस पानी को सब्ज़ी के अंदर डाल देंगे। चार से पाँच मिनट तक हमने इस सब्ज़ी को बिल्कुल लो फ्लेम पर पका लिया है। बीच बीच में हम इसे चेक भी करते रहे थे और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक छोटी चम्मच अमचूर पाउडर। अमचूर पाउडर बहुत अच्छा टेस्ट देता है इस सब्ज़ी में। साथ ही हम इसमें दो छोटी चम्मच गुड़ ऐड करेंगे। अगर आप खट्टी मीठी सब्ज़ी पसंद नहीं करते हैं तो आप इस गुड़ को डालना अवॉइड भी कर सकते हैं। गुड़ को मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में तोड़ करके डाला है। गुड़ डालने के बाद इसे मैंने लगभग एक मिनट तक और इसे ढक करके पका लिया है और जो गुड़ है वो एकदम अच्छे से मेल्ट हो गया है इस सब्ज़ी में और जो ये सब्ज़ी है वो एकदम अच्छे से रेडी हो गई है खाने के लिए और आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया टेम्पटिंग सब्ज़ी लग रही है, बहुत ही टेस्टी चटपटी खट्टी मीठी सब्ज़ी बनी है। आपको इसे चेक करके भी दिखा देती हूँ। जो हम ये अमरूद है वो एकदम अच्छे से पक गया है। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इस गर्मा गर्म सब्ज़ी को सर्व कर लेंगे। इस सब्ज़ी को आप किसी भी रोटी, पूरी, पराठे के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी लगेगी ये खट्टी मीठी चटपटी सब्ज़ी। बच्चों को तो ये बहुत पसंद आएगी। एक बार आप इस रेसिपी को इस तरह से ज़रूर ट्राई कर कर देखिएगा। तो लीजिए दोस्तों, हमारी ये बहुत ही टेस्टी अमरूद की सब्ज़ी बन करके तैयार हो गई है। कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। साथ ही इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपका एक लाइक मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है और मुझे आप सभी के प्यारे प्यारे कमेंट्स पढ़ना भी बहुत अच्छा लगता है। इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई भी डाउट रह जाता है तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बता सकते हैं। मैं आपके हर डाउट को ज़रूर क्लियर करूँगी। ऐसे ही नई नई मज़ेदार रेसिपीज़ देखते रहने के लिए अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे आपको मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए और आप मेरी हर नई रेसिपी को सबसे पहले देख सकें और आप ऐसे ही कुछ नया सीख सकें। तो चलिए दोस्तों, आप इस चटपटी खट्टी मीठी मसालेदार अमरूद की सब्ज़ी का मज़ा लीजिए। मैं मिलती हूँ आपसे नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।